हेलो दोस्तों, welcome to this amazing platform top ten classes. तो आज की वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं, कौन कौन सी टॉपिक का चर्चा करने वाले हैं आप देख सकते हैं। विद्युत क्षेत्र की चर्चा करने वाले हैं, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड की चर्चा करने वाले हैं। आज हम लोग जान जाएंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है। फिर हम लोग क्या चर्चा करने वाले हैं, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की चर्चा करने वाले हैं, साथ साथ में विद्युत बल रेखाओं की भी चर्चा करेंगे। यानी आज की क्लास आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। तो जल्दी से जल्दी जो बच्चे जुड़े होंगे वो क्लास को शेयर कर देंगे और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो आइए आपके समय को ना गवाते हुए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली टॉपिक की ओर चलते हैं। सबसे पहली टॉपिक क्या है, विद्युत क्षेत्र। तो विद्युत क्षेत्र जानने से पहले हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं चुंबक के बारे में, क्योंकि हम लोग चुंबक देखे हैं। क्या देखें हम लोग, चुंबक देखें। क्या होता है ध्यान से समझिएगा। विद्युत क्षेत्र जानने से पहले एक चुंबक क्षेत्र के बारे में जानेंगे। एक आप चुंबक ले लीजिएगा, क्या ले लीजिएगा डियर स्टूडेंट, एक चुंबक लेंगे, एक चुंबक ले लिए। अब क्या होगा, एक चुंबक आपने लिया, चलिए ले लिए। अब उसके बाद इस चुंबक का कोई ना कोई एरिया होगा, कोई ना कोई क्षेत्र होगा। अब जैसे आप जो है ये मान लिए कि ये इसकी लक्ष्मण रेखा है, ये इसकी लक्ष्मण रेखा है, ये इसका क्षेत्र है, ये इसका एरिया है। अगर आप भाई साहब इसके अंदर जो है किसी लोहे के टुकड़े को लेके आओगे तो ये चुंबक बोल रहे हैं ये मेरा एरिया है, अगर इसके अंदर आप लेके आओगे तो आपके ऊपर बल लगाएंगे, आपके ऊपर चुंबकीय बल लगेगा। जैसे ही आपने एक लोहे की दूसरे छड़ को, लोहे की दूसरे की छड़, लोहे की छड़, लोहे की छड़, फिर साफ लिख देते हैं लोहे की छड़, लोहे की छड़ को लेके जाओगे। अब जैसे इस लोहे की छड़ को यहाँ के लेके पहुंचोगे, यहाँ तक तो लेके आए, इस लोहे की छड़ को यहाँ तक लेके आए, तब तक तो इस पे किसी भी प्रकार का बल नहीं लग रहा था, आप आसानी से घूमते हुए फिरते हुए आसानी से चलते आ रहे थे। अब जैसे ही इस लोहे की छड़ को इनके एरिया में लेके पहुंचे, इनके एरिया में प्रवेश किए, तो प्रवेश करते ही आपके ऊपर कौन सा बल लगने लगा, आपके ऊपर अट्रैक्शन बल लगने लगा, यानी ये आपको खींचने लगे। तो वहां पर एक चुंबकीय बल का अनुभव हुआ। तो ये जो इनके चारों ओर का जो एरिया है, जहां तक हम लोग इनके चुंबकीय बल का अनुभव कर पा रहे हैं, वो क्या कहलाता है, चुंबकीय क्षेत्र, मैग्नेटिक फील्ड कहलाता है। जैसे हम लोग एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं कि जैसे आप लोग क्या होता है कि स्कूल कॉलेज जाते होंगे, तो स्कूल कॉलेज जाते समय क्या होता है, जब तक आप सड़क पे रहते हो तो एकदम खुले खुले तौर तरीके से जैसे मन होता है वैसे जाते हो, पर जैसे ही कॉलेज के गेट के अंदर प्रवेश करते होंगे तो जो कॉलेज के रूल और कायदे हैं उसके अधीन हो जाते होंगे। तो वही यहाँ भी है कि जैसे ही इस लोहे की छड़ को हम लोग इसके अंदर प्रवेश करते हैं, इस लक्ष्मण रेखा के अंदर लेके आए, तो भाई साहब इस पे एक प्रकार का बल अनुभव हुआ। तो वो जो बल हुआ, जहाँ तक वो बल लग रहा है इस चुंबक के कारण, जहाँ तक बल का अनुभव किया जाए वो क्या कहलाते हैं, वो क्षेत्र क्या कहलाते हैं, चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। अगर हम कह दें इसी चुंबक को हटा के एक क्या रख दे, आवेश रख दे, क्या रख दे, आवेश रख दे, क्या रख दे, आवेश को रख दे। अब आवेश को रख दिए तो आवेश का भी एक लक्ष्मण रेखा होगा, इसका भी एक एरिया होगा। तो ये भी बोले कि ये हमारी एरिया है, ये हमारा क्षेत्र है, अगर हमारे अंदर आओगे तो मैं जरूर आपके ऊपर बल लगाऊंगा, ये आवेश बोल रहा है। अब जैसे ही हमने एक आवेश लिया, चाहे एक माइक्रोकुलाम का आवेश ले ले, चाहे दो माइक्रोकुलाम, चाहे तीन माइक्रोकुलाम, चाहे जिसको लेके आइए। अब जब तक इसको आप लोग इधर घुमा रहे थे, इधर इधर कहीं भी किसी भी पॉइंट पे आप घुमा रहे थे, तब तक तो इस पे कोई बल नहीं लग रहा था, ये आवारे इलेक्ट्रॉन की तरह घूम रहे थे, कोई दिक्कत नहीं, तब तक इस पे कोई बल नहीं लग रहा था। पर जैसे ही भूल भटक के इसके क्षेत्र में आए और यहाँ पर पहुंचे तो आपने देखा कि आपके ऊपर एक प्रकार का बल लग रहा है, एक प्रकार का बल का अनुभव हो रहा है। अब जो लगने वाला बल है वो दो प्रकार के होते हैं, एक आकर्षण होता है, एक प्रतिकर्षण होता है। वो डिपेंड किसके ऊपर करता है, आपके ऊपर कि आपकी नेचर कैसी है। अगर आप प्लस रहोगे तो ये आपको आकर्षित कर लेगा, सॉरी देखिए ये आप प्लस मान के चलिएगा ना, तो अगर आप माइनस रहोगे तो ये आपको आकर्षित कर लेगा, अगर आप प्लस रहोगे तो आपको प्रतिकर्षित कर देगा। बातें कुछ समझ में आई? हमने क्या कहा एक बार फिर से समझिएगा कि इस आवेश के चारों ओर का वह फील्ड, आवेश के चारों ओर का वह एरिया जहां तक इसके कारण लगने वाले विद्युत बल का अनुभव किया जाता है वो क्या कहलाता है, विद्युत क्षेत्र कहलाता है, इलेक्ट्रिक फील्ड कहलाता है। चलिए हम लोग चर्चा कर रहे थे, ठीक, बातें कुछ समझ में आई। एक बार लास्ट आपको समझाने का मौका दे रहे हैं, फिर से समझाते हैं। हमने क्या कहा कि जब इस आवेश को हम लोग इधर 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 चाहे जहां लेके घूम रहे थे तब तक तो इस पे कोई बल नहीं लग रहा था। जैसे ही इनके एरिया में पहुंचे, इस एरिया के अंदर प्रवेश किए, लक्ष्मण रेखा के अंदर प्रवेश किए, तो हमारे ऊपर नहीं, इस आवेश के ऊपर एक प्रकार का बल लगने लगा। तो वो जो बल का अनुभव हो रहा है, जहां तक बल का अनुभव किया जा रहा है वो क्षेत्र क्या कहलाता है, विद्युत क्षेत्र कहलाता है। ये बातें क्लियर हुई? तो आइए हम लोग विद्युत क्षेत्र लिख लेते हैं। क्या लिखेंगे विद्युत क्षेत्र में? आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र, चारों ओर का वह क्षेत्र जहां कोई, जहां तक कोई अन्य आवेश, अन्य आवेश विद्युत बल का अनुभव करे या अन्य आवेश आकर्षण या प्रतिकर्षण, आकर्षण या प्रतिकर्षण का अनुभव करता है, आकर्षण या प्रतिकर्षण का अनुभव करता है, अनुभव करता है, विद्युत क्षेत्र कहलाता है। क्या कहलाता है? विद्युत क्षेत्र कहलाता है, विद्युत क्षेत्र कहलाता है, इलेक्ट्रिक फील्ड कहलाता है। ये बातें क्लियर हो गई प्यारे बच्चों। अब हम लोग दूसरे टॉपिक की तरफ चलते हैं। दूसरी टॉपिक क्या है? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। क्या है? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ध्यान से समझिएगा। आइए हम लोग समझते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, ध्यान से। अब क्या होता है, अब आपने कहा कि एक आवेश रख दिए प्लस क्यू, ठीक। अब आ, इसके चारों ओर का ये जो एरिया है, हमने इसके चारों ओर के एरिया का नाम दे दिया विद्युत क्षेत्र कहलाया। अब अगर इसके अंदर हम लोग आते हैं तो हम लोगों के ऊपर एक बल लगेगा। अगर इसके अंदर किसी आवेश को लेके जाएंगे तो उस पे बल लगेगा। किसके कारण बल लगेगा? इसके कारण बल लगेगा, ठीक। ये बातें हमने पढ़ लिया। अब हमको क्या पढ़ना है? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पढ़नी है। अब ध्यान से समझिएगा। अब क्या करेंगे, किसी एक परीक्षण आवेश। अब कहोगे सर परीक्षण आवेश क्या होता है? परीक्षण आवेश एक प्रकार का परीक्षा करने के लिए आवेश की तुलना किया जाता है, यानी हम कह लें कि एक कल्प काल्पनिक आवेश होता है। ये एक प्रकार का काल्पनिक आवेश होता है जो कि हमेशा धनात्मक होता है, हमेशा क्या होता है? धनात्मक होता है। और इसका मान इतना कम होता है कि इसको विद्युत क्षेत्र में रखेंगे तो किसी भी प्रकार का ये विद्युत क्षेत्र उत्पन्न नहीं कर पाएगा। आप ये समझिएगा, यानी इसके पास इतना आवेश नहीं होता कि ये विद्युत क्षेत्र को उत्पन्न कर पाए। अब देखिएगा क्या होता है। अब जब इस पे इस आवेश को परीक्षण आवेश, ये क्या है? परीक्षण आवेश, ध्यान से समझिएगा, परीक्षण आवेश। अब जब इस परीक्षण आवेश को उठाए और उठाकर लेके आए हम लोग इस बिंदु पे रख दिए, बिंदु ए पर रख दिए, बिंदु ए पर रखे, फिर दोबारा हम लोगों ने कहां पर रखा, बिंदु बी पर रखा। कहां पर रखा, बिंदु बी पर, उसी आवेश को रखा है। अब देखिएगा इसके कारण इस पे लगने वाले जो बल हैं वो क्या है, प्रतिकर्षित बल है, और इसके कारण भी इस पे लगने वाला जो बल है वो क्या है, प्रतिकर्षित बल है। दोनों पे प्रतिकर्षक बल लग रहा है, पर हम लोग यहाँ देख पा रहे थे, हम लोगों को देखने को मिला कि इस पे लगने वाले बल का मान कम था और इस पे लगने वाले बल का मान ज़्यादा था, इस पे लगने वाले बल का मान ज़्यादा था। तो वो जो लगने वाले बल है, जो लगने वाला जो बल का परिमाण है, वो बल का परिमाण ही क्या कहलाएगा, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाती है। तो डियर स्टूडेंट एक बार फिर से समझिएगा, विद्युत क्षेत्र के अंदर विद्युत क्षेत्र क्या, विद्युत क्षेत्र के अंदर रखे आवेश पर, रखे आवेश पर कितना बल लग रहा है, वो लगने वाला जो बल होता है वो क्या कहलाता है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाती है। तो प्यारे बच्चों उम्मीद करते होंगे कि आपको ये जरूर समझ में आया होगा। तो लिखते हैं, आइए जरा सा, विद्युत क्षेत्र में स्थित, विद्युत क्षेत्र में स्थित एकांक एकांक परीक्षण आवेश पर परीक्षण आवेश पर लगने वाला बल लगने वाला बल एफ मान लेते हैं, लगने वाला बल एफ तथा परीक्षण आवेश का अनुपात तथा परीक्षण आवेश का अनुपात अनुपात ही उस बिंदु का या परीक्षण का अनुपात ही उस बिंदु का विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाती है, तीव्रता कहलाती है। ये बातें क्लियर हुई। यदि मान लेते हैं, माना यदि कोई बिंदु आवेश क्या है, क्यू जीरो है, यदि कोई परीक्षण आवेश क्या है, क्यू जीरो है, उस पे लगने वाला बल एफ है, यदि कोई परीक्षण आवेश यदि कोई परीक्षण आवेश क्यू जीरो क्यू जीरो है जो कि विद्युत क्षेत्र में रखा गया है, जो कि विद्युत क्षेत्र ई में स्थित है, ए ई में रखा है, ठीक, ई में रखा है, तथा उस पर लगने वाला बल F है, उस पर लगने वाला बल लगने वाला बल क्या है, F है, तब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तब विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या हो जाएगा, E बराबर लगने वाला बल F अपान क्यू not. तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो होती है ये हो गई। किसी भी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो व्यंजक हो जाएगा वो vector E equal to vector F upon Q naught. आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि इनके ऊपर वेक्टर लगा है, तो वेक्टर क्यों लगा है, क्योंकि यह एक क्या होती है, सदिश राशि होती है। तो आइए इनको भी जानते हैं कि ये कौन सी राशि है या क्या होती है। तो ये पहला पॉइंट होगा। पहला पॉइंट क्या होगा, यह एक सदिश राशि होती है। यह एक कौन सी राशि होती है, सदिश राशि होती है। यह एक कौन सी राशि है, सदिश राशि है। ठीक, ये बातें क्लियर हो गई। इसका मात्रक, इसका मात्रक ध्यान से समझिएगा, इसका मात्रक क्या होगा, तो ध्यान से इसका मात्रक, इसका मात्रक हो जाएगा F का मात्रक। F का मात्रक कौन होता है, न्यूटन। और आवेश का मात्रक, ये आवेश है तो न्यूटन प्रति क्या हो जाएंगे, कुलाम। तो न्यूटन प्रति क्या होता है, कुलाम होता है। तो इसका मात्रक क्या हो गया, न्यूटन प्रति कुलाम होता है। तो इस प्रकार इसका जो बीमा होगा, आइए बीमा भी निकाल लेते हैं। तो इसका जो बीमीय सूत्र होगा वो ध्यान दीजिएगा, बीमीय सूत्र। तो बीमीय सूत्र क्या होगा, ई। अब देखिएगा बीमी सूत्र क्या होगा, तो बीमी सूत्र ई का क्या हो जाएगा, ध्यान से समझिएगा। एफ का बीमा, तो एफ का बीमा क्या होता है, आप यहां लिखेंगे एफ का बीमा और बटे किसका बीमा हो जाएगा, क्यू जीरो का बीमा, क्यू जीरो का बीमा। अब देखेंगे प्यारे बच्चों, आप यहां बता सकते हैं एफ की बीमा, तो एफ की बीमा होता है M L T power minus two, ठीक, उसके बाद क्या होता है, क्यू जीरो, तो क्यू जीरो की बीमा होती है ए टी, ए टी। अब आप इसे हल करोगे तो देखिए एम आप नोट कर लेंगे वैसे, अब एल भी नोट कर लेंगे। फिर देखिए टी के पावर माइनस टू है, यहाँ पावर एक है, ये एक ऊपर जाएगा तो पावर माइनस एक हो जाएगा और ये प्लस हो जाएंगे तो टी के पावर माइनस थ्री और ए ऊपर चला जाएगा तो ए के पावर माइनस वन हो जाएंगे। तो इस प्रकार इसकी क्या आ जाएगी, बीमीय सूत्र आ जाएगी। तो इसका बीमीय सूत्र भी आप निकाल सकते हैं प्यारे बच्चों। फिर आगे क्या है, विद्युत क्षेत्र की बीमा निकाल ली है, यह एक सदिश राशि होती है। आगे आप जरा सा कुछ बातें और जान लीजिएगा। जो विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता होती है वो क्या होती है, अगर आपका जो धन आवेश होगा तो धन आवेश पर विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता होती है वो क्या होती है, वो बाहर की तरफ होती है, यानी विद्युत क्षेत्र की जो दिशा होगी वो बाहर की तरफ होगी। और जो अगर आपके आवेश ऋण होंगे तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की जो दिशा होगी वो अंदर की तरफ होगी। तो आप अगर इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो। तब हम लोग अगले टॉपिक की तरफ चलेंगे, विद्युत बल रेखाएं। तो चलें, स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। अगली टॉपिक क्या है, विद्युत बल रेखाएं। ठीक, विद्युत बल रेखाएं, ध्यान से समझिएगा विद्युत बल रेखाएं क्या होती है। तो आप यहां बता सकते हैं विद्युत बल रेखाएं एक प्रकार की काल्पनिक रेखा होती है। क्या होती है, एक प्रकार की काल्पनिक रेखा होती है जिसकी सहायता से विद्युत क्षेत्र की दिशा को व्यक्त किया जाता है कि विद्युत क्षेत्र की दिशा है किधर, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा किधर है। तो उसी को व्यक्त करने के लिए फैराडे ने एक काल्पनिक रेखा की कल्पना की, यानी एक रेखा की कल्पना की। वो जो रेखा है वो क्या कहलाई, विद्युत बल रेखा कहलाई। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे, विद्युत बल रेखा विद्युत क्षेत्र में विद्युत क्षेत्र में खींची गई खींची गई एक काल्पनिक रेखा होती है, एक काल्पनिक रेखा होती है जिस पर जिस पर स्वतंत्र आवेश जिस पर स्वतंत्र आवेश गतिमान होते हैं। स्वतंत्र आवेश क्या होते हैं? गतिमान होते हैं। ठीक, स्वतंत्र आवेश क्या होते हैं? गतिमान होते हैं। वो हमारे क्या कहलाती है? विद्युत बल रेखा कहलाती है। आप जरा सा समझिए क्या होता है। जैसे आप क्या कर लिए, ये प्लस क्यू आवेश हो गए, तो इनसे जो विद्युत बल रेखा निकलेगी वो क्या होगी? बाहर की तरफ निकलेगी। देखिएगा प्यारे बच्चों, इनसे जो विद्युत बल रेखा निकलेंगी वो क्या होंगी? बाहर की तरफ निकलेंगी। तो इसको हम नोट कर सकते हैं। अगर यही क्या हो जाए, ऋणावेश हो जाए, तो ऋणावेश हो जाएगा तो विद्युत बल रेखाएं अंदर की तरफ प्रवेश करेंगी। कहाँ की तरफ? अंदर की तरफ क्या होंगी? प्रवेश करेंगी। तो ये हम पॉइंट नोट कर सकते हैं। ये पहला पॉइंट हो जाएगा। पहला पॉइंट क्या हो जाएगा? विद्युत बल रेखाओं के गुण में पहला पॉइंट क्या हो जाएगा? विद्युत बल रेखा लिखेंगे, धन आवेश से धन आवेश से विद्युत बल रेखाएं विद्युत बल रेखाएं बाहर की तरफ निकलती हैं। बाहर की तरफ क्या होती हैं? निकलती हैं। ठीक, विद्युत बल रेखाएं बाहर की तरफ निकलती हैं। फिर उसके बाद दूसरा पॉइंट क्या हो जाएगा? दूसरा पॉइंट हो जाएगा ऋण आवेश से ऋण आवेश से विद्युत बल रेखाएं विद्युत बल रेखाएं अंदर की तरफ प्रवेश करती हैं, अंदर की तरफ प्रवेश करती हैं, अंदर की तरफ प्रवेश करती हैं। ये हो गया। ठीक, इतनी बातें क्लियर हो गई। कहाँ की तरफ प्रवेश करती हैं भैया? अंदर की तरफ प्रवेश करती है। उसके बाद दूसरा क्या होता है? दूसरा पॉइंट क्या होता है? सॉरी, तीसरा पॉइंट आपका पारी आया होगा। तीसरा पॉइंट क्या होता है? जो विद्युत बल रेखाएं होती हैं वो क्या होती हैं जानते हैं? ये धनावेश हो गया, ये आपका ऋणावेश हो गया। तो विद्युत बल रेखाएं धनावेश से निकलकर ऋणावेश पे क्या हो जाती हैं? समाप्त हो जाती हैं। ऐसे धनावेश से निकलकर क्या हो जाती हैं? ऋण आवेश पर ये समाप्त हो जाती हैं। तो ये दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे? दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे? सॉरी, तीसरा पॉइंट, विद्युत बल रेखाएं विद्युत बल रेखाएं धन आवेश से धन आवेश से निकलकर धन आवेश से निकलकर ऋण आवेश पर समाप्त हो जाती है, ऋण आवेश पर समाप्त होती है, ऋण आवेश पर समाप्त हो जाती है। इतनी बातें क्लियर हो गई भैया। अगली पॉइंट, अगली पॉइंट क्या होती है प्यारे बच्चों? अगला पॉइंट क्या है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार पूछा गया है कि जो विद्युत बल रेखा होती है, विद्युत बल रेखा एक दूसरे को काटती नहीं है, एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती, एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती हैं, एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती हैं। अब कहा क्यों, प्रश्न कैसे पूछता है? प्रश्न पूछेगा कि विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को क्यों प्रतिच्छेद नहीं करती हैं, तो बताएंगे कि विद्युत बल रेखाएं एक दूसरे को क्यों नहीं काटती हैं, क्योंकि कटान बिंदु पर ये दो दिशाओं को व्यक्त करती हैं और जो विद्युत बल रेखा होगा वो एक ही दिशा में होगा, इसलिए ये एक दूसरे को कभी काटती नहीं है। तो लिखेंगे क्योंकि क्योंकि ये कटान बिंदु पर कटान बिंदु पर दो दिशाओं को व्यक्त करती हैं, दो दिशाओं को व्यक्त करती हैं। क्या करती हैं? दो दिशाओं को व्यक्त करती हैं। ये आपका मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अगला पॉइंट क्या है प्यारे बच्चों? विद्युत बल रेखा, विद्युत बल रेखा पर या रेखाओं पर खींची गई खींची गई स्पर्श रेखा स्पर्श रेखा विद्युत बल रेखा की दिशा को व्यक्त करती है। विद्युत बल रेखा की दिशा को व्यक्त करती है। ठीक, ये बातें क्लियर हो गई। जरा से इसको समझिएगा। हमने क्या कहा, विद्युत बल रेखा पर खींची गई स्पर्श रेखा। जैसे ये एक विद्युत बल रेखा ई ले लिए, देखिएगा अब इस पे अगर आप स्पर्श रेखा खींचोगे, तो इस पे स्पर्श रेखा खींचोगे तो ये विद्युत क्षेत्र ई की दिशा को व्यक्त करेगा। इस पे स्पर्श रेखा खींचोगे तो ये विद्युत क्षेत्र ई की दिशा को व्यक्त करेगा। इस पे खींचोगे तो ये विद्युत क्षेत्र ई की दिशा को व्यक्त करेगा। यानी इस पे खींची गई स्पर्श रेखाएं ये विद्युत बल रेखाओं की दिशा को क्या करती है, व्यक्त करती है। तो इस प्रकार जो विद्युत बल रेखाओं के गुण थे, जो विद्युत बल रेखा होता है उसके बारे में आप जान लिए प्यारे बच्चों। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही हम लोग चर्चा करते हैं। जैसा कि हम लोगों ने जितने टॉपिक लिखे थे उतने टॉपिक की चर्चा कर चुके हैं। I hope video आप सभी को ज़रूर पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर पढ़ाए गए किसी भी टॉपिक में कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। Thank you प्यारे बच्चों।